हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये गोभी के, फूल गोभी के मैंने सीड डाले थे। अब काफ़ी हेल्दी प्लांट हो चुके हैं मेरे। बस इंतज़ार है तो फूल गोभी, फूल आने का उसका इंतज़ार है। तो बस इसको रोज़ आके मैं एक बार ज़रूर देखती हूँ कि कुछ प्रोग्रेस हुई, मगर अभी प्लांट मुझे लग रहा है छोटा है, थोड़ा और उसको बढ़ना। तो मैं इसमें अपना किचन वेस्ट जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो डाल रही हूँ। मगर ये जो चुकंदर के प्लांट है, इसमें नीचे से बॉल चुकंदर बनना शुरू हो चुका है। और इधर ये देखिए, मैंने गोभी के बहुत सारे सीड लगाए थे और सभी जर्मिनेट हुए, तो मैंने उनको अलग-अलग प्लांटर में लगा दिया है। इस बोरे में भी देखिए चावल के इसमें, और ये मेरे पालक तीसरी बार की हार्वेस्टिंग के लिए फिर से तैयार खड़ा है। अब मैं इसको एक वीक के बाद इसको फिर से हार्वेस्ट करूँगी। पालक ने तो बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, बहुत सारा मेरे को पालक मिला इस बार। और ये देखिए मेरे गोभी के इनमें भी, और ये पालक के मैंने फिर से रीग्रो करे हैं सीड। और ये पालक, ये गोभी के प्लांट की बस यही है, इसको तेज़ धूप में रखिए, जहाँ बहुत तेज़ धूप आ रही हो। इसको छाँव में रखोगे तो ये शायद प्लांट भी ग्रो ना हो। और ये धनिया मेरा अच्छा सा ग्रो हो चुका है, मैंने दिखाया था आपको अपने चैनल में, मैंने इसकी वीडियो डाली हुई है कि धनिया को आप अभी भी ग्रो कर सकते हो, कैसे ग्रो करते हैं वो सब देखिए मेरे वीडियो में। और ये गोभी की जैसे जैसे प्रोग्रेस होती जाएगी मैं आपको दिखाती जाऊंगी। और मेरे गार्डन में इस टाइम फूलों की और टमाटर की बहार आई हुई है। और ये देखिए बहुत ज़्यादा, मतलब तीन प्लांट है, तीन में ये पूरा भर चुका है टमाटरों से। जब मैं इसकी हार्वेस्टिंग करूँगी तो मैं आपको बताऊँगी। और इसी तरह से आप लोग भी अपने terracegarden में अपने सब्जियाँ, ऑर्गेनिक सब्जियाँ ग्रो कर सकते हो। और वो कैसे ग्रो करना है, क्या करना है, इसके लिए सब मेरी वीडियो में है।